Hello friends, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी प्लांट किंगडम से आने वाली एक रेयर होम्योपैथिक दवा, लेकिन बहुत ही उपयोगी होम्योपैथिक दवा के बारे में, melissa officinalis. ये जो दवा होती है मिंट फैमिली से आती है, यानी पुदीने वाली जो फैमिली होती है उसी से ये दवा बनाई जाती है, जिसका कॉमन नेम होता है लेमन बाम। ये एक सीडेटिव इफेक्ट देने के लिए, कामिंग इफेक्ट देने के लिए एक बहुत ही अच्छी दवा है। इसका जो जो प्रचार है ज़्यादातर यूरोपियन कंट्रीज़ में रहा है, क्योंकि इसके हर्ब को यूज़ किया जाता था वाइन में डाल करके, स्टिमुलेंट जो एक्शन होता है वाइन का, यानी आपको और हाई फील करना है, उस केसेस में पहले इसको यूज़ किया जाता रहा है। बाद में इसका प्रयोग स्किन की अलग अलग प्रॉब्लम्स में, जैसे कीड़े वगैरह ने काट लिया, उसके बाद घाव बन गया, उसको सही करने के लिए, और उसके अलावा हाइपर जो न्यूराल्जिक जो पेन होते हैं, स्पेशली पोस्ट हर्पेटिक न्यूराल्जिया के केस में इसको बहुत पहले से यूज़ किया जाता रहा है। होम्योपैथिक में इस दवा का कैसे प्रयोग रहता है, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, होम्योपैथी में इस दवा को इसकी पत्तियों से इसका मदर टिंचर तैयार किया जाता है। इसकी पत्तियां डार्क ग्रीन कलर की और काफ़ी रिंकल्ड होती हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे पुदीने की पत्तियां आप देखते हैं। लेकिन इसकी पत्तियों को रब करने के बाद स्मेल करते हैं तो बिल्कुल लेमन जैसी महक आती है, इसीलिए इसका नाम लेमन बाम रखा गया है। ये एक करीब करीब एक मीटर तक की लंबाई का पौधा होता है और जिसकी जो जिसमें जो फ्लावर्स होते हैं वो येलो कलर के होते हैं और बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव से दिखते हैं। और जो इसकी स्टेम्स होती है वो मच्छर मक्खियों को दूर भगाने के लिए होती है। बहुत ही ज़्यादा इसमें तेज़ स्मेल होती है, इसलिए मच्छर मक्खी इस पौधे के आसपास नहीं फटकते हैं। तो अब हम बात करते हैं होम्योपैथिक प्रयोगों के बारे में। वैसे ही होम्योपैथिक दवा बहुत ही मशहूर नहीं है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है अगर आप इसका सारे सिम्टम्स को आप सही से देखेंगे और उसके हिसाब से इस दवा को लेंगे। सबसे पहला जो असर होता है वो है इंसोम्निया के केस में। यहाँ पर मैं बताना चाहूँगी कि जो इंसोम्निया होता है, यानी नींद ना आने की समस्या जो होती है, इसमें ये आपके ब्रेन को एक सीडेटिव इफेक्ट देता है। बहुत सारे लोग होम्योपैथी में नींद ना आने की समस्या के कारण भी दवाइयाँ लेते हैं, क्योंकि वो सभी जानते हैं कि जो होम्योपैथी की दवाइयाँ होती हैं, एक तो उनकी लत नहीं लगती है, दूसरा इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, तो सारे लोग इस दवाइयों को लेते हैं। तो होम्योपैथी की जो दवा melissa officinalis होती है, ये आपके दिमाग को शांत करती है, सीडेटिव इफेक्ट देती है और उनको बहुत बहुत ही अच्छी और गहरी नींद आती है। इसके अलावा ये जो दवा होती है इसको दिया जाता है एंग्जाइटी और स्ट्रेस को दूर करने के लिए, क्योंकि ये आपके कॉग्निशन को चेंज करती है। अब कॉग्निशन पे असर करने वाली बहुत ही कम होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं। पहले हम जानते हैं कॉग्निशन क्या होता है। तो फ्रेंड्स, कॉग्निशन होता है कि आपके सोचने की शक्ति, आपकी तर्क की शक्ति, आप किस चीज़ को कैसे सोचते हैं उसको बोलते हैं कॉग्निशन।
तो क्या होता है कि हम जिस चीज़ को जैसे सोचते हैं वैसे ही बिहेव करते हैं और फिर उसके बाद आपको एंग्जाइटी होती है। तो आपके सोचने की शक्ति को एक पॉजिटिव डायरेक्शन देने के लिए कि आप सही रास्ते पे सोचें, सही एक प्रोडक्टिव तरीके से सोचें, एक पॉजिटिव तरीके से सोचें, इसीलिए ये दवा का जो प्रयोग होता है बहुत ही अच्छा होता है। ये दवा स्पेशली बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो जाती है जो लोग बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी में रहते हैं, चाहे उसको हम जनरलाइज एंग्जाइटी बोल दें, या बहुत ज़्यादा कंपल्शन में रहते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, या बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन में रहते हैं। तो ऐसे सभी लोगों के लिए, क्योंकि ब्रेन के ऊपर ये सिडेशन का काम करती है, आपके जो कॉग्निशन है उसमें चेंजेस लाती है, तो वहाँ पर भी ये दवा बहुत अच्छा उपयोग में लाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, जो मेरे जो होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर हैं उसके लिए, उनके लिए बताना चाहूँगी कि अगर आप बहुत सारे केसेस में अलग अलग दवाइयाँ प्रयोग कर चुके हैं, कैलिफॉस दे दिया है इंसोम्निया के लिए नहीं सही हुआ, आपने कॉफ़िया दिया, आपने पैसिफ्लोरा दिया, लेकिन उन सभी चीज़ों से भी अगर आपको नींद अच्छी से नहीं आ रही है आपके पेशेंट को, तब आप इस दवा को ज़रूर यूज़ करें। इसके अलावा मेंस्ट्रुअल क्रैम्प के केसेस में, यानी जब मेंसेस की बहुत ही ज़्यादा भयंकर पीड़ा महिलाओं के अंदर होती है, तो वहाँ पर भी इस दवा का प्रयोग बहुत अच्छा है। ये एक प्लांट बेस्ड मेडिसिन है, तो उसको आप लंबे समय तक भी ले सकते हैं, बिना किसी साइड इफेक्ट ये दवाइयाँ ली जा सकती हैं। इसके अलावा पोस्ट हर्पेटिक न्यूरल्जिया, यानी अगर किसी को हर्पीस रहा हो पहले या चिकन पॉक्स रहा हो, उसके बाद हर्पीस हुआ हो, वेसिकल्स तो ड्राई हो गए हों, लेकिन अभी उसमें उस जगह पे पर्टिकुलरली फेस पे या आपके हाथ पे बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, तो क्योंकि नर्व्स का पेन, न्यूरल्जिया का पेन बहुत ही भयंकर होता है, लेकिन उस न्यूरल्जिया के पेन को भी शांत करने के लिए melissa officinalis बहुत ज़्यादा उपयोगी है। सिमिलरली ये काम करती है टूथे के केस में, यानी अगर दांतों में दर्द की समस्या बनी हुई है, बहुत ही तेज़ दर्द होता है और कॉफिया क्रूडा आपने दिया, आपने मिजीरियम दिया, स्टैफिसेग्रिया दिया, आपने क्रियोजोटम दिया, जो कि अनेक कैमोमिला भी है टूथे के लिए एक दवा, तो इतनी सारी आपने दवाइयाँ दी लेकिन अगर फ़र्क नहीं पड़ा है तो आप इस दवा के मदर टिंचर को ज़रूर यूज़ करें, ये टूथे के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। इसके अलावा जिन लोगों को लगातार गैस की समस्या बनती है, अपच की शिकायत रहती है और डकारें बहुत ज़्यादा आती हैं, स्पेशली गैस बहुत ज़्यादा बनती है और सही से पास नहीं होती है, उनके केसेस में भी यह दवा बहुत अच्छा काम करती है। तो गैस्ट्रिक डिस्टर्बेंसेस के लिए, आपके खाने को सही से पचाने के लिए और एपेटाइट इंप्रूव करने के लिए भी melissa officinalis बहुत ही ज़्यादा उपयोगी दवा है। इसके अलावा ये जो दवा होती है एक एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल असर वाली होती है। इसके आसपास जो बैक्टीरियाज होते हैं, जर्म्स होते हैं, वो फटकते भी नहीं हैं, तो ये आपके इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए अच्छी दवा होती है। तो जो मौसम बदलने के साथ साथ बार बार आपको वायरल हो जाता है, उसके बाद बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, होते रहते हैं, तो इस दवा को लेने से आपकी इम्यूनिटी बूस्ट अप होती है, जिसके कारण आपका जो एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल जो भी इन्फेक्शन आपको होने वाला होता है उससे भी आपको बचाती है।
तो melissa officinalis एक ऐसी दवा है जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। तो अगर आप बार बार हर सर्दी जुकाम, हर बार आपको सर्दी जुकाम हो जाता है, मौसम बदलते ही आप बीमार पड़ जाते हैं, तब आप कुछ समय तक melissa officinalis का प्रयोग ज़रूर करें। इसके अलावा ये जो दवा है बहुत अच्छी दवा होती है आपके हेडेक के लिए। अगर आपको स्ट्रेस के कारण हेडेक रहता है या नींद ना आने की समस्या के कारण हेडेक रहता हो, एंग्जाइटी के कारण हेडेक रहता हो, सिर दर्द हमेशा बना रहता हो, सिर में भारीपन लग रहता हो, स्पेशली सुबह उठने के बाद आपका सिर बहुत भारी सा लगता हो, स्पेशली ये पोर्शन फ्रंटल पोर्शन जो होता है वो बहुत ज़्यादा पेनफुल रहता हो, वहाँ पर भी आप melissa officinalis को ले सकते हैं। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो होम्योपैथिक दवाइयाँ रेगुलर लेते होंगे, लेकिन जिन्होंने अभी तक इस दवा का नाम नहीं सुना होगा, लेकिन ये दवा बहुत ही उपयोगी है, आप इसका प्रयोग करके देखें। अब हम बात करते हैं इसको लेने के तरीके के बारे में। तो क्योंकि मैंने बताया कि इसकी जो टिंचर होती है वो लीव से बनाई जाती है, तो उसको लेना भी आपको टिंचर फॉर्म में है, क्योंकि टिंचर फॉर्म थोड़ा ज़्यादा लिया जाता है। आप एक बड़ी बॉटल ले सकते हैं और इसकी 10 से 15 बूंदें आधे गिलास पानी में डाल करके आपको दिन में 2 बार, दिन में 3 बार, जैसे आपकी ज़रूरत हो उसके हिसाब से लिया जा सकता है। तो कुछ परहेज़ हैं जो इस दवा के साथ आपको करने हैं। जब तक आप इस दवा का प्रयोग कर रहे हैं तब तक आप कॉफ़ी, चाय और किसी भी तरह के स्टिमुलेंट यानी अल्कोहल वगैरह से अपने आप को बचा के रखना है। इसके अलावा जो लोग ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हैं, जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, इस दवा के प्रयोग से बचें या अपने किसी डॉक्टर की सलाह से लें। 10 साल से छोटे बच्चों के अंदर किसी भी तरह के मदर टिंचर को देने से बचें। तो फ्रेंड्स, ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है ये melissa officinalis homeopathic medicine के बारे में है। I hope कि इस नई दवा के बारे में आपको जानकारी जो मैंने आपको दी है वो आपको अच्छी लगी होगी। Wishing a very good health. Thanks for watching.